तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं, ये बहुत ही फ़ेमस रेसिपी है, उत्तराखंड की रेसिपी है। और ये देखिए, ये है काले भट्ट और इनको आप सोयाबीन भी बोल सकते हैं। ये सफ़ेद में यहाँ मिलती भी हैं और आप अब, अब मतलब अमेज़न से भी परचेज़ कर सकते हैं। आप ये मिल बहुत ही आसानी से मिल जाती हैं। तो इसे बनाना तो बिल्कुल ही बनता है और सर्दियों में खासकर इसे। तो देखिए मैंने चार से पाँच इसमें लाल मिर्ची रखी हुई है, थोड़ा सा मैंने इसमें धनिया रख दिया है और इस और फिर थोड़ा सा इसमें जीरा पाउडर, थोड़ा सा इसमें जाएगा गरम मसाला, काली मिर्च और थोड़ा सा तेज़पत्ता, एक टुकड़ा दालचीनी का, ये सब इसमें डाल देना है। उसके बाद थोड़े से दो लौंग उनको भी डाल के इसको और फिर इस आँच को मीडियम ही रखना है। उसके बाद हमने इसे मतलब भूनना है अच्छी तरीके से, जब तक मसालों में से खुशबू ना आ जाए और मसाले एकदम ब्राउन ना हो जाए तब तक इन मसालों को भूनना है। यकीन मानिए, यह मसाला भुना हुआ ना सब्जी में, चाहे आप कोई भी सब्जी बना रहे हो, पर अगर मसाला भून के डालते हो तो बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है और इस रेसिपी में तो बहुत ही बढ़िया लगता है। तो इसको भून लेना है, एक से दो मिनट ही लगेगा और ये अच्छे से भून जाएगा जब तक इसमें से मतलब एकदम गर्म और धुआँ ना आए और एकदम कलर चेंज ना हो मसाले का, तब तक इसे भूनें इस तरीके से। और फिर इसे आप इसे ठंडा कर सकते हैं प्लेट में और इसमें आप मिक्सी में भी पीस सकते हैं, पर गाँव में सिलबट्टे में पीसने में बड़ा ही उसका अलग स्वाद होता है। तो और तब तक फ्राई करना है जब तक इसका अच्छा से कलर चेंज ना हो, तब तक इसे वो मतलब मिक्स करते रहें और इसे भूनते रहें और इसमें से आवाज़ आने लगती है और इसका कलर चेंज हो जाता है। इसके जो परत है ना वो फटती है, मतलब चटकती है, तो हमें दरारें दिख जाती हैं कि हाँ ये। और जो इससे सबसे बड़ी मेन बात है कि आपको कैसे पता लगेगा, तो इसकी खुशबू, इसकी खुशबू इतनी बढ़िया आती है भूनने के बाद। तो देखिए खुशबू बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लगती है। उस टाइम मन करता है बस अभी तो अभी बन जाए तो अभी खा लूँ, इतनी टेस्टी खुशबू आती है इसमें से। और बहुत ही, तो आपको खुद ही पता चल जाएगा कि ये भुन गया है। फिर इसमें आप प्याज डाल सकते हैं। मसाले को अच्छे से मिक्स करें दाल के साथ और फिर उसे थोड़ी देर के लिए पकने दें। उसके बाद ही हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। तो इसे थोड़ा देर घुमाते हुए हम इसे एक से दो मिनट तक पकाएंगे। उसके बाद हम इसमें स्वाद अनुसार नमक डालें अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग और थोड़ी सी इसमें हल्दी जाएगी। और जो हमने पेस्ट बनाया था ना मसालों का मिक्स करके दरदरा ही बनाना है। दरदरे मसाले में ना बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। तो इन सबको कर देना मिक्स और कटोरी कटोरी उसी में डल गई थी। और उसके बाद इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करके इसे पकने देना है धीमी आंच पे। जब तक ये पकता है तब तक हम एक और तैयारी करनी है, वो तैयारी करते हैं। इधर हमने कटोरी ले रखी है, उसमें हमने दो तीन चम्मच आटा रखा है। आटा लेना है, आप चाहें तो बेसन से भी कर सकते हैं, पर इस रेसिपी का जो आटे का टेस्ट आता है ना, बहुत ही बढ़िया आता है। चाहे आप इसे भून के करें या चाहे आप इसे ऐसे ही मतलब डायरेक्ट मिक्स करें और अच्छे से अगर भून लेंगे तो और भी ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है इसका। मैं तो ऐसे ही इसमें पानी डाल रही, पानी डाल के इसका अच्छे से घोल बना देना जिस तरीके से हम बेसन को घोलते हैं, बस वैसे उतना ही घोल बनाना है इसका पानी की तरह। और उसके बाद हम इसे मसाले में मिक्स करेंगे। इसका जो टेस्ट आता है ना, बिल्कुल बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। एक बार ये बना के ज़रूर देखिए देखिएगा। और मुझे कमेंट में ज़रूर बताया गया कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अगर पसंद आती है तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा और मुझसे हमेशा जुड़े रहेगा। तो देखिए हमारा घोल भी तैयार हो गया है और उधर हमारा इधर हमारी सब्ज़ी भी परफेक्ट बन के रेडी हो गई है। तो इसे हम देख लेते हैं कितना इसने, देखिए इसने ऑयल छोड़ दिया है और मसाले सारे अच्छे से पक गए हमारे। ये देखिए बिल्कुल ऑयल छोड़ दिया मसालों ने सारे और हमारे ये मतलब दाल पक चुके हैं, मसाले जो हैं पक चुके हैं। अब हम जो बैटर बनाया था ना, हमने जो अभी घोल बनाया था वो इसमें डाल देंगे और इसको पकने देंगे। पाँच मिनट मैंने इसे ढक के पका रखा है। तो आप देखिए पाँच मिनट में ही हमारा एकदम मसाले सारे पक गए हैं। बहुत ही धीमे आंच में बना, बनती है रेसिपी और बहुत बढ़िया लगती है। तो इसमें आप ये घोल डाल देंगे और जितना आपको पानी चाहिए, मैं तीन बन, तीन जनों के हिसाब से बना रही हूँ और आप देखिए तो कितने जनों के लिए बना रही हूँ तो आप उस हिसाब से पानी लगा सकते हैं और उस हिसाब से आटे का घोल बना सकते हैं। सात से आठ मिनट हो गए और हमारी bhatt ki churkani एकदम परफेक्ट बन के तैयार हो गई है। तो लीजिए आप लोगों के लिए लेके आए हैं स्पेशल उत्तराखंड की फेमस रेसिपी है, ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएगा कि आपको ये रेसिपी कैसे लगी। अगर अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।